इंडियाज मोस्ट वॉंटेड इंडियाज मोस्ट वॉंटेड इंडियाज मोस्ट वॉंटेड के इस परसारण के बाद अब आपकी मदद से सुशीला छिडा जल्द ही पकड़ी जाएगी Now, we have to capture this week's public enemy number one इंडियाज मोस्ट वॉंटेड पिछले 20 हफ्तों से public enemy number one विरेंद्र उस्ट जोती का पीछा कर रहा थे इंडियाज मोस्ट वॉंटेड ने अपने 13 एपिसोड में इस कतित हत्यारे को अपने प्रोग्राम में शामिल किया था और हमें दर्शकों ने मुल्क भर से जोती के बारे में बेहत पुखता जानकार्या भीजी जिन पर पुलिस ने बेहत पुरसर अंदाज में काम करते हुए कई जगों पर छापे भीमारे लेकिनी शातिर अब्रादी पुलिस के हातों से हर बार बच निकला इंडियास Most Wanted के जानकार सूत्रों के मताविर विरेंद्र उर्फ जोती इस वक्त सिल्ली, हर्याना, पंजाब या उत्तर प्रदेश के किसी शहर में मौझूद है Coming up next, अंदाजा लगाईया हमारी कानून और व्यवस्था की हालत का खुद राजधानी की अदालत में खुले आम शूट आउट, सैक्डों वकीलों के सामने अपराधी हत्या करके फरार Can you solve this mystery tonight? Stay with us, you are playing an important part इंडिया's Most Wanted, इंडिया Fights Back 9 जुलाई 1997, राजधानी दिल्ली की एक अदालत 30,000 का कमपाउंड, वक्त सुबह के तकरीबन 11 बजे इस दिन मजहर खान और इसका एक साथी राशिद 30,000 कोट पहुँचे सूतरों के मताबिक इस दिन मजहर खान को अपने किसी केस के सिलसले में अपने एक वकील से मुलाकात करनी थी मजहर और राशिद अदालत में पहुचकर सीधे अपने वकील के चेम्बर में दाखिल हुए स्नुख मकिल सब का हैं वकील सब कोट तक करें अब तक अब तक आजेंगे अब धुरत माजेंगे और से ही ग्रें आप बटी ही एक काम करो थोड़ा पानी पानी बीजा होड़ा है इस आध शोटू वाजी वांशन रहाई करें जालाइब है यह माज़र है यह सवेरे सब्सक्राइब बहुत लगए चलब करने आचा अच्छुच तीक सूत्रों के मताबिख इसी दौरान कुछ कथित खतरनाक अपरा थी मजहर पर लगातार नजर जमाए थे वक्त तकरीबन 11 बचकर 40 मिनट मजहर और इसका दोस्त रास्ते में एक दूसरे वकील से बात करके अभी निप्टे ही थे कि सामने से मजहर खान को एक जाना पहचाना सा चेहरा उसके सामने आता नजर आया इस व्यक्ती को अचानक अपने सामने आया देख मजहर को अंदाजा हो गया कि उसका वक्त अब करीब आ चुका है चश्मदीद गवाहों के मताबिक इस वक्त मजहर इन व्यक्तियों के खौफ से लगभग सुन्न हो चुका था मगर फिर भी मजहर किसी तरह इन लोगों के साथ अपने बिगडे हुए रिष्टों को खुशगवार शकल देने की कोशिश करने लगा और फिर वही हुआ जिसका मजहर को पूरा अंदेशा था इस शक्स को गोर से पहचानने की कोशिश करें पुलिस के मताबिक इसका नाम विरेंदरु सिंग उर्फ जोती है इसकी उम्र तकरीबन 35 साल, रंग गोरा और कट 5.6 इंच है इस केस में पुलिस ने एक अफराद तो गिरफतार कर लिया है मगर पुलिस आज भी विरेंदरु सिंग उर्फ जोती को सरगर्मी से तलाश कर रही है इंडियाज मोस्ट वॉंटेड इंडियाज मोस्ट वॉंटेड की इस तहरीक में आपकी शिर्कत के लिए आपका धन्यवाद थैंक यु वरी मुच पर वाचिं इंडियाज मोस्ट वॉंटेड रमेंब तोगर वी कैन रही है गुद ऑब ऑफ ना झाल झाल कि एेंक擊र करें से फानकी बेलेICा इंट में विलावशस के अपक्स Sarah करें कि ऐनकी के एômेखल